अध्याय 15. ईमांदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर प्रभा XP सर और उसके च्हात्र अब एक प्रमुख प्रशासनिक सुधार एजनसी में पहुँचे थे, जहां एक विशेश सेमिनार आयोजिक किया गया था. इस सेमिनार का विशय था इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर प्रभाव, विशलेशन और उदाहरन XP सर और उसके छात्र सेमिनार हॉल में पहुँचे जहां पहले से ही कई प्रशासनिक अधिकारी और विशेशग्य उपस्थित थे XP सर ने छात्रों को एक और बैठने का संकेत दिया और सेमिनार की शुरुवात की आज हम चर्चा करेंगे कि इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर क्या प्रभाव पढ़ता है और इसके उदाहरनों से इसे सपष्ट करेंगे गनेश ने सबसे पहले अपने विचार प्रस्तुत किये इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर महत्वपून प्रभाव पढ़ता है क्योंकि यह संस्थाओं की विश्वस्नियता और नागरिकों के विश्वास को बनाए रखती है उदाहरन के लिए अगर एक सरकारी अधिकारी इमानदारी से अपने कारियों का पालन करता है और किसी भी प्रकार के भ्रश्टाचार से दूर रहता है तो नागरिकों का उस पर विश्वास बढ़ता है एक इमानदार अधिकारी की वजह से लोगों को यह भरोसा होता है कि सरकारी योजनाएं और सेवाएं निश्पक्ष और पारदर्शी है गायत्री ने एक केस स्टडी प्रस्तुत की एक बार एक राज्य में एक बड़ी सडक निर्मान परियोजना चल रही थी परियोजना के प्रमुख अधिकारी ने इमानदारी से काम किया सभी नियमों और प्रक्रियाओं का पालन किया और किसी भी प्रकार की अनियमित्ताओं से बचा इसके परिणामस्वरूप सडक की गुनवत्ता उच्च रही और परियोजना समय पर पूरी हुई नागरिकों ने इस परियोजना की सफलता को इमानदारी के कारण माना और सरकारी संस्थाओं पर उनका विश्वास और भी मजबूत हो गया वैशनवी ने एक और उदाहरन पर ध्यान केंद्रित किया एक सरकारी स्कूल के प्रधानाचार्य ने स्कूल के बजट के उपियोग में पूर्न पारगर्शिता और इमानदारी बनाये रखी उन्होंने किसी भी प्रकार के निजी लाब या गबन से बचने के लिए बजट की पूरी रिपोर्ट सार्वजनिक की और उसकी जाच के लिए एक स्वतंत्र समिती बनाई इस इमानदारी के कारण स्कूल की व्यवस्था में सुधार हुआ और छात्रों और अभिभावकों का स्कूल पर विश्वास बढ़ा राधिका ने एक सामाजिक दृष्टिकों से बात की इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर प्रभाव समाज के विभिनस्तरों पर देखने को मिलता है उदाहरण के लिए एक नगर निगम अधिकारी ने अपने कार्याले में भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए एक सक्त नीती लागू की इसके कारण नागरिकों को सरकारी सेवाओं का समय पर और उचित तरीके से लाभ मिला और भ्रष्टाचार की समस्या कम हो गई फ्रोहिनी ने एक तक्नीकी द्रिष्टिकों से बात की इमानदारी का प्रभाव तक्नीकी क्षेत्र में भी देखा जा सकता है उदाहरन के लिए एक सरकारी सूचना प्रोध्योगी की परियोजना के प्रमुख ने सभी डेटा प्रबंधन और सुरक्षा प्रोटोकॉल का इमानदारी से पालन किया इसके परिणामस्वरूप डेटा की सुरक्षा और गोपनियता बनी रही और परियोजना की सफलता में इमानदारी का महत्वपूर्ण योगदान रहा पुर्वा ने एक अन्यद्रिष्टिकों प्रस्तुत किया इमानदारी का प्रभाव आर्थिक खेतर में भी स्पष्ट होता है उदाहरन के लिए एक सरकारी योजना के तहट वित्रित किये जाने वाले फंस के प्रबंधन में इमानदारी का पालन करने से उन फंस का सही उप्योग हुआ और योजना के लक्षयों को पूरा किया गया इससे सरकारी योजनाओं के प्रती नागरिकों की विश्वास की भावना बढ़ी स्वेता ने निशकर्ष निकाला इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर व्यापक प्रभाव होता है यहन केवल सरकारी संस्थाओं की विश्वस्नियता को बढ़ाता है बलकि नागरिकों के विश्वास को भी मजबूत करता है इमानदारी से किये गए कार्य, पारदर्शिता और निश्पक्षता सुनिश्चित करते हैं कि सरकारी योजनाएं और सेवाएं प्रभावी और सफल हो सुप्रिया ने एक महत्वपूर्ण बिंदु पर ध्यान दिया इमानदारी का प्रभाव केवल वर्तमान में ही नहीं बलकि भविश्य में भी देखा जा सकता है एक इमानदार सार्वजनिक सेवक की वजह से भविश्य में सरकार के साथ नागरिकों का विश्वास और भी मजबूत होता है और इसका प्रभाव दीर्ग कालिक होता है फिक्सपी सर ने छात्रों के विचारों की सराहना की और कहा आप सभी ने यह स्पष्ट किया है कि इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन पर महत्वपून प्रभाव पड़ता है यह न केवल विश्वसनीता और विश्वास को बढ़ाता है बलकि सरकारी संस्थाओं की सफलता में भी योगदान करता है सेमिनार के बाद एक्सपी सर और छात्रों ने प्रशासनिक सुधार एजनसी के अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ बातचीत की और समझा की इमानदारी का सार्वजनिक प्रशासन में कैसे प्रभावी धंग से पालन किया जा सकता है यह अनुभव उन्हें यह सीखने में मदद करता है कि इमानदारी को अपने पेशेवर जीवन में अपना कर वे सरकारी सेवाओं की गुनवत्ता और विश्वसनियता को बढ़ा सकते हैं जैसे ही वे एजनसी से बाहर निकलने के लिए तयार हुए छात्रों ने महसूस किया कि उनकी यात्रा ने उन्हें इमानदारी के महत्व और इसके प्रभाव को समझने का एक महत्वकून अफसर प्रदान किया है यहाँ अनुभव उन्हें अपने पेशेवर जीवन में इमानदारी को अपनाने और लागू करने के लिए प्रेरित करता है